Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। हम डिस्कस कर रहे हैं आज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है क्या? तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल समझने से पहले हम ये जानते हैं कि यदि कोई हम एक मेटेलिक वायर ले लेते हैं, मान लेते हैं ये एक मेटेलिक वायर है और इससे दो कंडक्टर, दो कंडक्टर इस तरह से ऐड हैं, इस तरह से दो कंडक्टर ऐड हैं। अब हम ये देखेंगे कि इन कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसे होता है। अगर इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस डायरेक्शन पे हो रहा है तो इसका मतलब हो गया कि इसका पोटेंशियल ज़्यादा है और इसका पोटेंशियल कम है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है वो लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की ओर होता है। तो दो बॉडी के बीच में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन के को जब हम एक्सप्लेन करते हैं तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जिस क्वांटिटी से एक्सप्लेन होता है उस क्वांटिटी को हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं। इस तरह से पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल का जो पोटेंशियल होता है वो हाई होता है, पॉजिटिव होता है, और जो निगेटिव चार्ज कंडक्टर होता है, निगेटिव चार्ज मटेरियल होता है, उसका पोटेंशियल लो होता है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है वो कब तक होगा? तो ये फ्लो तब तक होता है जब तक कि अगर इसको ए कंडक्टर बोलें, इसको बी कंडक्टर बोलें, तो जब कंडक्टर ए का पोटेंशियल कंडक्टर बी का पोटेंशियल इक्वल हो जाएगा तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो ए से बी की ओर रुक जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है हमेशा लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की ओर जाता है। मतलब ये आपका लो पोटेंशियल है, ये हाई पोटेंशियल है। इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है, इसका पोटेंशियल कम होता है। जब ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की ओर जाएगा तो इसका भी पोटेंशियल कम हो जाएगा, और जब यहाँ से इलेक-, ए, कंडक्टर ए से इलेक्ट्रॉन जाएगा तो ये प्लस चार्ज की तरह बिहेव करने लगेगा। तो इस तरह से एक ऐसी कंडीशन आएगी कि कंडक्टर ए और कंडक्टर बी दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा। पोटेंशियल इस चीज़ पे डिपेंड नहीं करता कि चार्ज कितने हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि ये कोई एक कंट-, कंटेनर है और एक ये कोई कंटेनर है। हम देख सकते हैं कि ये कंटेन, ये कंटेनर की जो थिकनेस है वो ज़्यादा है, इस कंटेनर की थिकनेस, इस कंटेनर की थिकनेस कम है। अब अगर हम इसमें पानी भर दें यहाँ तक और इसमें एक हम पाइप लगा दें और ये पूरा खाली है, तो आप देख सकते हैं कि भले इस कंटेनर की थिकनेस कम है लेकिन पानी जो है हमेशा जो है, अगर इसको ए बोला जाए, इसको बी बोला जाए, तो पानी ए कंटेनर से बी कंटेनर की ओर आएगा, जबकि बी कंटेनर की थिकनेस ज़्यादा है और ए कंटेनर की थिकनेस कम है। मतलब फ्लो ऑफ वाटर जो है इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि वाटर की क्वांटिटी क्या है, बल्कि वाटर की हाइट पे डिपेंड करता है। उसी तरह से एक ऐसी क्वांटिटी है वो जो इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि चार्ज चार्ज कैसे फ्लो हो रहे हैं, बल्कि वो इस बात पे डिपेंड करता है कि जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो किस पोटेंशियल से, किस मटेरियल से किस मटेरियल की ओर जा रहा है। तो ये है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का बेसिक कॉन्सेप्ट। हम जब भी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किसी चार्ज बॉडी का मेजर करते हैं तो हम अर्थ के पोटेंशियल से उसको कंपेयर करते हैं, क्योंकि अर्थ का जो पोटेंशियल है वो नॉर्मली जीरो कंसीडर किया जाता है। अगर हम इनफाइनाइट पे देखें तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होती है। तो इस तरह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को यदि हम डिफाइन करते हैं तो किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में, यहाँ मिसप्रिंट हो गया है इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड में, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम किसी चार्ज को इनफाइनाइट से, जैसे यहाँ पर एक कोई पॉइंट है, जैसे यहाँ पर एक कोई पॉइंट है ए पर, है ना, और इसके चारों तरफ एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, जैसे मान लेते हैं इस एरिया में इसका इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब इनफाइनाइट का मतलब होता है इस चार्ज का जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ना हो, क्योंकि जैसे जैसे कूलाम्स लॉ में आप देखेंगे, इसका वीडियो अपलोड है, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती जाती है इसमें इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू कम होती जाती है, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू भी कम होगी। एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पर इसके इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निग्लिजिबल होगा, उस पॉइंट को हम इन्फिनिटी बोलते हैं, वहां पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो माना जाता है। तो चूंकि कोई भी हम काउंटिंग जीरो से करते हैं, इसलिए जब हम चार्ज को मान लेते हैं ये एक पॉइंट बी है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इसका इफेक्ट नहीं है, तो ये जो पॉइंट है वो इन्फिनिटी हो गया। अब हम किसी चार्ज को क्यू जीरो को मान लेते हैं, क्यू जीरो एक टेस्ट चार्ज है, इसको हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर तक लाते हैं, तो यहाँ तक अंदर तक लाने में किसी भी पॉइंट पर मान लेते हैं पॉइंट सी तक लाते हैं, तो जब पॉइंट सी तक लाएंगे, पॉइंट बी से पॉइंट सी तक लाएंगे, तो हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि ये भी एक चार्ज है और ये भी एक चार्ज है। अगर ये प्लस चार्ज है और ये भी प्लस चार्ज है तो दोनों के बीच में रिपल्सन फोर्स लगेगा, तो रिपल्सन फोर्स के अगेंस्ट हमें वर्क करना पड़ेगा। लेकिन अगर ये प्लस चार्ज है और ये माइनस चार्ज है मान लेते हैं, तो अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, तो अट्रैक्शन फोर्स के कारण उसमें वर्क ऑटोमेटिक हो जाएगा, सेल्फ वर्क होगा। तो नॉर्मली हम पॉजिटिव चार्ज ही कंसीडर करते हैं, तो उस रिपल्सन फोर्स के कारण हमें एक वर्क कर, करना पड़ता है, उस वर्क को ही हम पोटेंशियल कहते हैं। इसको हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह से potential V A equal to हो जाएगा, वी ए इक्वल टू हो जाएगा वर्क, कहां से हम करते हैं, इनफाइनाइट से कोई पॉइंट ए तक हम लाते हैं, जैसा कि हमने अभी डायग्राम में देखा। और टेस्ट चार्ज क्या है? Q zero. जब भी यूनिट चार्ज की बात होती है, टेस्ट चार्ज की बात होती है, तो उसको हम डिवाइड कर देते हैं। तो इस तरह से इसको हम नॉर्मली ऐसा भी कह सकते हैं कि वर्क अपान चार्ज को ही हम पोटेंशियल कहते हैं। यदि निगेटिव चार्ज होगा तो वर्क जो है वो इलेक्ट्रिक फोर्स के द्वारा इटसेल्फ स्वयं होगा और उसमें अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। लेकिन अगर पॉजिटिव चार्ज है तो हमें उस पर वर्क करना पड़ेगा। पॉजिटिव चार्ज में पॉजिटिव चार्ज में रिपल्सन होता है, रिपल्सन को प्लस साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। और जब एक निगेटिव चार्ज होगा, जैसे कि हमने बताया कि यहाँ पर एक पॉइंट क्यू है और ये माइनस क्यू चार्ज को हम जब लाएंगे तो अगर ये माइनस है तो अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। अट्रैक्शन फोर्स में माइनस चार्ज का, माइनस साइन का यूज किया जाता है। तो इस कंडीशन पे जो पोटेंशियल है वो माइनस होगा। अब इसका हम पोटेंशियल का हम यूनिट और डायमेंशनल फार्मूला देखेंगे। तो एसआई सिस्टम में पोटेंशियल की जो यूनिट होती है वो क्या होती है? वोल्ट। इसकी यूनिट क्या होती है एसआई सिस्टम में? वोल्ट। हम जानते हैं पोटेंशियल, पोटेंशियल इक्वल टू होता है वर्क अपान चार्ज। तो पोटेंशियल की यूनिट हो गई वोल्ट और वर्क की यूनिट हो गई जूल और चार्ज की यूनिट हो गई कूलाम। तो इस तरह से पोटेंशियल का एक दूसरा यूनिट जूल पर कूलाम भी हो सकता है। अगर यहाँ हम वन वोल्ट कर दें, यहाँ वन जूल कर दें, यहाँ वन कूलाम कर दें, तो वन वोल्ट को हम डिफाइन भी कर सकते हैं कि यदि वन कूलाम चार्ज को इनफाइनाइट से किसी पॉइंट, जैसे ये पॉइंट ए हो गया और ये पॉइंट बी हो गया, इनफाइनाइट हो गया, तो इसको अगर हम इस पॉइंट तक लाते हैं तो अगर वर्क वन जूल होगा तो जो पोटेंशियल होगा उसको हम वन वोल्ट कहेंगे। अब हम देखेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। तो इसकी डिफिनीशन है the potential difference between two points, जैसे एक पॉइंट हमने ले लिया ए और एक पॉइंट हमने ले लिया बी, तो इसका डिफिनीशन लिख लीजिए, the potential difference between two points in an electric field is equal to the ratio of work done in moving a test charge from one point to other to the value of test charge. इसका मतलब है अगर कोई चार्ज Q0 है, इसको हम इनफाइनाइट से लाते हैं B तक, तो हम ये देखेंगे Q0 को जब इनफाइनाइट से लाते हैं तो कितना पोटेंशियल हो गया, उसको हम VA से कैलकुलेट करते हैं। फिर अगर इस पॉइंट को C ले लिया जाए और फिर पॉइंट C से हम Q charge को A तक लाते हैं, फिर हम देखते हैं कि इसका कितना पोटेंशियल है।
तो अगर हम इसको Q0 से B तक लाने के पोटेंशियल को VB से रिप्रेजेंट करें और Q0 को पॉइंट C से A तक लाने में अगर VA से रिप्रेजेंट करें तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो होगा VB minus V A equal to work. अब कहां से कहां तक हो रहा है, A to B upon Q zero, या ऐसा कह सकते हैं W B B to A, क्योंकि हम इसको बी से ए तक ला रहे हैं। तो ये हो जाएगा V A minus V B, चूंकि जो पोटेंशियल डिफरेंस है तो higher potential minus lower potential. जब हम सी पॉइंट सी से चार्ज को ए तक लाएंगे तो ज़्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, तो ज़्यादा पोटेंशियल होगा। जब चार्ज को क्यू जीरो को पॉइंट सी से बी तक लाएंगे तो कम वर्क करना पड़ेगा, तो कम पोटेंशियल होगा। तो ए और बी के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हो जाएगा वी ए माइनस बी, और वर्क बी से ए की ओर हो जाएगा तो work B tends to A upon Q zero. तो ये हो गया पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस में अंतर है। पोटेंशियल इनफाइनाइट से किसी एक पॉइंट तक लाते हैं, जैसे ये इनफाइनाइट कोई पॉइंट सी और किसी पॉइंट ए में कोई चार्ज क्यू रखा हुआ है, तो जब हम चार्ज क्यू जीरो को यहाँ से यहाँ तक लाएंगे इनफाइनाइट से पॉइंट ए तक, तो ये कहलाएगा पोटेंशियल। लेकिन जब चार्ज को इनफाइनाइट से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लाएंगे तो वो हो जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस एक स्केलर क्वांटिटी है, इसको नॉर्मली हम जो एल्जेब्रिक प्रोसेस होता है उसके थ्रू हम इसको प्लस माइनस कर सकते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस इस बात पे नहीं डिपेंड करता कि जो चार्ज मूव कर रहा है उसका पाथ क्या है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता। ये जो है जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो जो दो पॉइंट है उन दोनों पॉइंट की पोजीशन पे डिपेंड करता है। पोजीशन का मतलब होता है डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। मतलब अगर पॉइंट ए पॉइंट बी के बीच में कंडक्टर है या इंसुलेटर है, इस पे डिपेंड नहीं करेगा, बल्कि इस बात पे डिपेंड करेगा कि बी और ए के बीच की डिस्टेंस क्या है। पोटेंशियल डिफरेंस की भी जो एसआई यूनिट है वो वोल्ट ही होगी, और इसको भी हम volt equal to joule per coulomb के फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं। अब हम देखेंगे कि एक पॉइंट चार्ज के कारण पोटेंशियल कितना होता है। तो हम मान लेते हैं ओ पॉइंट है, इसमें एक चार्ज है क्यू और ये एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, इन दोनों की जो बीच की डिस्टेंस है वो कितनी है, डी आर। मतलब पॉइंट ओ पर एक चार्ज क्यू है और इसका एक इलेक्ट्रिक फील्ड है। इस इलेक्ट्रिक फील्ड, चूंकि यहाँ पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव हम टेस्ट चार्ज, पॉजिटिव चार्ज को हम कंसीडर कर रहे हैं, इसलिए इसका इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड होगा। अब हम इसके इलेक्ट्रिक फील्ड में ए और बी के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा इसको हम काउंट करेंगे। तो जो मान लेते हैं ये पॉइंट सी है, इनफाइनाइट है, यहाँ पर टेस्ट चार्ज क्यू जीरो हो गया। तो जब क्यू जीरो को पॉइंट ए तक लाया जाता है तो जो फोर्स लगेगा क्यू चार्ज के कारण, तो फोर्स हो जाएगा F equal to Q zero vector E। इसी तरह से जब ए से बी तक हम लाते हैं चार्ज को तो हमें कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। तो वर्क इक्वल टू हो जाएगा D W equal to, work का फार्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्टेंस, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो एफ इंटू डी आर हो जाएगा। अब ए डॉट बी का जो क्रॉस, क्योंकि एफ एक वेक्टर क्वांटिटी है, D R displacement vector quantity है, तो ए डॉट बी के फार्मूले से हो जाता है ए बी कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा एफ डी आर कॉस, क्योंकि इसके बीच में 180 डिग्री बन रहा है, क्योंकि ये जा रहा है इस डायरेक्शन पे और चार्ज जा रहा है ए से बी, तो इसलिए यहाँ पे जो है 180 डिग्री बनेगा, तो ये हो जाएगा कॉस 180 डिग्री, और इसीलिए ये हो जाता है minus, minus Q zero E D R. अब यदि हम टोटल वर्क डन निकालते हैं इन्फिनिटी से पॉइंट ए तक लाने में, तो इसको हम क्या करेंगे, आप देख सकते हैं, इसको हम करेंगे अब टोटल वर्क डन के लिए इंटीग्रेट करेंगे। तो W चूंकि इनफाइनाइट से पॉइंट आर तक लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका इनफाइनाइट टू आर, तो चूंकि हमने देखा माइनस होता है तो माइनस इनफाइनाइट से आर क्यू जीरो ई और डी आर। अब ई क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड, इसकी वैल्यू कितनी होती है आप देख लिए हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, इसको, इसका वीडियो बनाया जा चुका है इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो ये क्यू जीरो हो जाएगा और ई की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon zero Q upon R square, ये हो जाएगा डी आर। अब जो कांस्टेंट है उसको बाहर निकाल लेंगे, Q zero Q upon four pi epsilon zero, ये कांस्टेंट है तो ये माइनस लगेगा, माइनस इनफाइनाइट टू आर, तो ये हो जाएगा one upon R square D R. अब इसको हम इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो जाएगा डब्लू इनफाइनाइट टू आर, तो आप जानिए integration one upon R square का जो इंटीग्रेशन होता है वो कितना हो जाता है, माइनस वन अपान आर, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा Q Q zero Q Q zero upon four pi epsilon zero, और ये हो जाएगा वन अपान आर. अब इसमें हम लिमिट प्रोवाइड कराएंगे, तो चूंकि जैसे लिमिट है इनफाइनाइट टू आर, तो ये हो जाएगा Q Q zero four pi epsilon zero. तो मैथ में आप देख सकते हैं अपर लिमिट तो आर की जगह आर रखेंगे, माइनस लोअर लिमिट तो वन अपान इनफाइनाइट आ जाएगा। One upon infinite equal to होता है जीरो, तो इस तरह से ये हो जाएगा Q Q zero four pi epsilon zero R. तो ये हो जाएगा आपका वर्क, कहाँ से इनफाइनाइट से आर तक करने में वर्क हो गया। अब पोटेंशियल की जो डिफिनीशन होती है वो होती है V A equal to W infinite to R upon Q zero. ये जो है पोटेंशियल की डिफिनीशन होती है। तो इसके अकॉर्डिंग हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे डब्लू की, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q Q zero upon Q zero R. अब क्यू जीरो से क्यू जीरो कैंसिल हो जाएगा तो ये बचेगा Q upon four pi epsilon zero R. तो ये पॉइंट ए पर हो गया है आपका पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल। अब यदि हम मान लेते हैं कि उसमें डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, चार्ज क्यू के आसपास डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, तब पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा V A equal to Q upon four pi epsilon zero K R volt हो जाएगा, क्योंकि इसकी यूनिट क्या होती है, वोल्ट। ये एसआई सिस्टम में है। अगर इसी को हम सीजीएस सिस्टम में देखें तो सीजीएस सिस्टम में one upon four pi epsilon zero की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो ये जो बोल्ट हो जाएगा सीजीएस सिस्टम में, ये हो जाएगा क्यू अपान के आर, ये हो जाएगा इसमें। लेकिन तब बोल्ट की इकाई जो है स्टेट बोल्ट हो जाएगी। फिर जो, जो पोटेंशियल है इसकी जो यूनिट है सीजीएस में, फिर बोल्ट नहीं रहेगी, फिर इसको हम बोलेंगे स्टेट बोल्ट। स्टेट बोल्ट नीचे लिख देते हैं S T A T stat volt, ये हो जाएगा। तो इस तरह से हमने पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में डिस्कस किया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.